कंप्यूटर का प्रयोग करके समस्याओं के समाधान ढूँढने को कंप्यूटर साइंस कहते हैं। कंप्यूटर से कोई प्रॉब्लम सॉल्व करवाने के लिए हमें कंप्यूटर को निर्देश देने पड़ते हैं। कंप्यूटर को जो निर्देश दिए जाते हैं, उनको algorithm कहते हैं। जैसे पकवान बनाने की रेसिपी होती है, वैसे ही algorithm में स्टेप बाय स्टेप इंस्ट्रक्शंस होती हैं जो कंप्यूटर को बताती हैं कि कोई समस्या सुलझाने का प्रोसीजर क्या है। मान लो आपको एक रोबोट कंप्यूटर से चाय बनवानी है तो आप क्या निर्देश दोगे? कप लाओ, टी बैग लाओ, पानी उबालो, थोड़ा दूध उबालो, थोड़ी चीनी डालो। चाय बनाने की ये जो इंस्ट्रक्शंस हैं, ये चाय बनाने का algorithm है। पर यह algorithm ठीक नहीं है, क्योंकि हमने कंप्यूटर रोबोट को ये नहीं बताया कि कितना पानी उबालो, उबलता पानी कप में डालो, कितनी चीनी डालो और कितना दूध डालो। computer programming में algorithm को सटीक बनाना अनिवार्य है, यानी कंप्यूटर को एकदम प्रिसाइज इंस्ट्रक्शंस देनी होती हैं। साथ ही अगर हम सबसे पहले पानी उबालने की इंस्ट्रक्शंस दें और फिर कप और टी बैग लाने की इंस्ट्रक्शंस दें तो चाय बनाने में कम टाइम लगेगा, क्योंकि जब तक पानी गर्म हो रहा होगा तब तक कंप्यूटर रोबोट कप और टी बैग ले आएगा। यानी computer programming में हमें यह भी ध्यान देना पड़ता है कि हम कैसे algorithm को एफिशिएंट बनाएँ। algorithm का एक और उदाहरण है ताश बांटने का algorithm, जो कि कुछ ऐसा हो सकता है। तब तक दोहराते रहो जब तक कि कोई भी ताश ना बचे। क्लॉकवाइज जाओ और हर प्लेयर को एक एक कार्ड देते जाओ। Keep repeating till no cards are left, go clockwise giving one card to each player. Algorithm को फिर हमें कंप्यूटर को ऐसी भाषा में समझाना पड़ता है जो उसको समझ में आए। जब हम किसी समस्या का हल ढूँढने के लिए ऐसी भाषा में कंप्यूटर को निर्देश देते हैं जो कि कंप्यूटर की समझ में आए, तो इसको computer programming कहते हैं। वास्तव में तो कंप्यूटर को केवल ज़ीरो और वन की बाइनरी भाषा ही समझ में आती है, जिसको मशीन कोड कहते हैं। मगर बाइनरी भाषा में कंप्यूटर को लंबे निर्देश देना हम मनुष्यों के लिए बहुत मुश्किल है। इसलिए हम computer programming ऐसी भाषा में करते हैं जो हम ज़्यादा आसानी से लिख पाएँ। इस भाषा को फिर कंप्यूटर में लगा कंपाइलर मशीन कोड में बदल देता है। उदाहरण के लिए सी और C plus plus computer languages हैं जो फिर मशीन कोड में कंपाइल की जाती हैं।
इन कंप्यूटर लैंग्वेजेस को बड़ी सावधानी से लिखना पड़ता है, क्योंकि अगर एक सेमीकोलन की भी गड़बड़ हो जाए तो प्रोग्राम ठीक काम नहीं करता। अगर आप computer programming में नए हैं तो Scratch एक सरल मगर असरदार कंप्यूटर language है computer programming के फंडामेंटल सीखने के लिए। Scratch एक block based visual programming language है, यानी इसमें कंप्यूटर कमांड्स सरल भाषा में ब्लॉक्स के रूप में दी जाती हैं और इन प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स को ड्रैग एंड ड्रॉप करके बड़ी आसानी से आप कंप्यूटर प्रोग्राम लिख सकते हैं। Scratch में संबंधित ब्लॉक्स एक ही रंग के हैं और ये प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स एक जिग्सॉ पजल की तरह हैं। इस कारण काफ़ी हद तक आप गलत ब्लॉक्स को एक दूसरे से नहीं जोड़ सकते, इसलिए Scratch में Coding करते हुए गलतियां कम होती हैं। Scratch बिगिनर्स के लिए प्रोग्रामिंग के फंडामेंटल सीखने का एक अच्छा तरीका है, क्योंकि यहाँ ध्यान प्रॉब्लम सॉल्विंग पर है, कमांड्स की रचना जिसको सिंटैक्स कहते हैं उस पर नहीं। Scratch में अगर आपका प्रोग्राम नहीं चला तो इसका मतलब है कि प्रोग्रामिंग लॉजिक गलत है, ये नहीं कि आप एक सेमीकोलन लगाना भूल गए थे। Scratch में computer programming सीखते हुए आप अपनी लॉजिकल थिंकिंग और प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स को इम्प्रूव कर सकते हैं। साथ ही computer programming के फंडामेंटल्स जैसे loops, Boolean expressions, conditional statements, nested statements आदि की अपनी समझ को गहरा कर सकते हैं। अब तक हमने समझा कि कोई प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए जब हम कंप्यूटर्स का प्रयोग करते हैं तब पहली बात हमें कंप्यूटर को स्टेप बाय स्टेप एकदम प्रिसाइज इंस्ट्रक्शंस देनी पड़ती है ताकि हमारा प्रोग्राम एफिशिएंट तरीके से काम करे। कंप्यूटर को दी जाने वाली इंस्ट्रक्शंस को algorithm कहते हैं। एल्गोरिदम्स को हमें कंप्यूटर को एक ऐसी भाषा में समझाना पड़ता है जो उसे समझ में आए। इसे computer programming या Coding कहते हैं। इस वीडियो श्रृंखला में हम Scratch में मज़ेदार एनिमेशन, इंटरैक्टिव स्टोरीज, गेम्स इत्यादि बनाते हुए फंडामेंटल computer programming कॉन्सेप्ट्स को समझेंगे।